सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके साथ विकास और यार आज इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिनकी मदद से बेसिकली कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स होंगे जिनकी हेल्प से आप अपने डिवाइस की जो बैटरी है उसको सेव कर सकते हैं। हालांकि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो फैक्टर करती हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ आ, मतलब बिल्कुल हट करके कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जिनकी मदद से आप अपने फ़ोन की बैटरी को कहीं ना कहीं सेव कर सकते हैं। आपसे पहले शायद आपने ये ट्रिक कहीं पर देखी होंगी या नहीं देखी होंगी, क्योंकि मुझे भी बिल्कुल नई लगती है ये ट्रिक्स। तो यार बिना ज़्यादा आपका टाइम गवाए मैं आपको इन ट्रिक्स के बारे में बताना चाहता हूँ। हालांकि अभी लॉकडाउन चल रहा है, ऐसे में आप अपने घर पर ही हैं, लेकिन फिर भी आपके फ़ोन को बार बार चार्जर के साथ में कनेक्ट करना आपको कहीं ना कहीं इरिटेटिंग लग सकता है। तो ऐसे में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ मज़ेदार टिप्स एंड ट्रिक्स जिनकी मदद से आप थोड़ी बहुत बैटरी अपनी सेव कर सकते हैं और अपने फ़ोन को एक लंबे समय तक चला भी सकते हैं। तो बिना ज़्यादा टाइम गवाए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो यार बात कर लेते हैं टिप नंबर वन की। यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के जो भी अनयूज्ड फीचर्स होते हैं, स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ उनकी जो आपके क्विक टॉगल्स में आपको मिल जाते हैं, चाहे यहाँ पर आपका वाईफाई है, आपका मोबाइल डेटा है, आपका ब्लूटूथ है या फिर आपका एनएफसी है। जब तक ये आपके फ़ोन में ऑन रहते हैं बैकग्राउंड में, तो कहीं ना कहीं ये आपकी बैटरी कंज्यूम करते रहते हैं, क्योंकि आपके फ़ोन में जब सॉफ्टवेयर बेस्ड ये चीज़ें ऑन रहेंगी तो इनका हार्डवेयर जो होगा वो भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल होता रहेगा, और ऐसे में जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों चीज़ें इस्तेमाल में होंगी तो बैटरी कंजप्शन तो आपका बनता ही है। साथ में आपका रैम भी ये थोड़ा बहुत यूज़ में लेती है, तो इस वजह से आपकी बैटरी पे भी इफेक्ट पड़ता है और आपकी बैटरी कहीं ना कहीं ये कंज्यूम करती है। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप इन सेटिंग्स को अपने फ़ोन की जब ज़रूरी हो तभी इस्तेमाल करें, इसके अलावा इन सेटिंग्स को ऑफ रखें ताकि आपके फ़ोन की बैटरी जो है वो सेव होती रहे। तो यार अब बात कर लेते हैं हमारे टिप नंबर टू की। तो टिप नंबर टू यहाँ पर आती है जीपीएस या फिर आपके फ़ोन में जो ऑप्शन होता है लोकेशन सर्विस का, इसके रिगार्डिंग। तो यहाँ पर आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जब भी आपके फ़ोन में लोकेशन सर्विस या फिर जीपीएस इनेबल रहता है तो आपका फ़ोन कंटिन्यूअसली आपकी लोकेशन को ट्रैक करता रहता है कि करंटली आप कहां पर हैं या कहीं जा रहे हैं तो आप करंटली किस जगह से किस जगह पर जा रहे हैं। ये सारी सर्विसेज को आपका स्मार्टफोन जीपीएस या फिर लोकेशन सर्विस के थ्रू ट्रैक करता रहता है और इस सर्विस के चलते आपके फ़ोन की जो बैटरी होती है ये भी अपने यूज में लेता है। तो ऐसे में भी आपकी बैटरी ड्रेन होती है जीपीएस सर्विस के चलते। तो मैं रिकमेंड करूंगा जब आपको ज़रूरी ना हो आप अपने फ़ोन की जीपीएस सर्विस को भी बंद कर दें, ताकि आपकी जो बैटरी यहाँ पर ड्रेन होती है जीपीएस के चलते वो सेव होने लगे और आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस लॉन्ग battery life यहाँ पर मिल जाए। अब बात कर लेते हैं टिप नंबर थ्री की। तो टिप नंबर थ्री में यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ एक बारीकी चीज़ जो आप लोग कभी भी नोटिस नहीं करते हैं। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ हैप्टिक फीडबैक की। अभी हैप्टिक फीडबैक क्या होता है, जब आप अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं, कीबोर्ड पर आप कुछ टाइप कर रहे होते हैं तो वहाँ पर टच की वाइब्रेशन आती है, या फिर आप अपने फ़ोन में कोई भी चीज़ चला रहे हैं वहाँ पर टच की साउंड जो होती है उससे भी आपके फ़ोन की बैटरी जो है वो इस्तेमाल में लेता है, आपके फ़ोन का वाइब्रेटर या फिर आपका स्पीकर। तो ऐसे में आपके फ़ोन की जो बैटरी होती है थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत करके इस साउंड के थ्रू या फिर इस वाइब्रेशन के थ्रू ड्रेन होनी शुरू हो जाती है। तो यार इसका कोई मेरे ख्याल से बेनिफिट नहीं होता, हालांकि आप लोगों को कुछ को पसंद होगा वो यूज़ करते होंगे, लेकिन रिकमेंड मैं यहाँ पर ये करूँगा कि आप इस हैप्टिक फीडबैक को जो उसका साउंड आता है, जो भी टच का वाइब्रेशन आता है, इसको भी अपने फ़ोन में स्विच ऑफ कर सकते हैं, टर्न ऑफ कर सकते हैं सेटिंग्स में जा करके।
तो यहाँ से आपकी जो भी बैटरी ड्रेन होती थी वो फ्री हो जाएगी और ऐसे में आपको थोड़ा सा और बैटरी बैकअप अच्छा अपने डिवाइस पर मिलने लगेगा। अब बात कर लेते हैं टिप नंबर फोर की, जो कि एक मेजर टिप है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, आप अपने फ़ोन के अंदर काफ़ी सारी ऐसी एप्लीकेशन है जो आप कंटिन्यूसली यूज़ करते रहते होंगे। फॉर एग्जांपल Facebook हो सकता है, व्हाट्सएप हो सकता है, यूट्यूब हो सकता है, इंस्टाग्राम हो सकता है, या और भी काफ़ी सारी एप्लीकेशन जो भी आप यूज़ करना पसंद करते हो। और एक समय ऐसा भी आता होगा जब आप एप्लीकेशंस को यूज़ करने के बाद में अपने फ़ोन को रख देते हैं आइडल मोड पे, यानी कि जब आप उसमें कोई भी काम नहीं कर रहे होते हैं, आपका फ़ोन एक साइड में रखा होता है। तो ऐसे में अपने फ़ोन को रखने से पहले यहाँ पर मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने फ़ोन की जो भी रिसेंट एप्लीकेशंस होती हैं उनको यहाँ पर किल कर दें, या फिर क्लियर का ऑप्शन आपके डिवाइस में आता है, वहां से जाकर के आप सारी एप्लीकेशंस को क्लियर कर दें। क्योंकि इससे होता क्या है, जब आपकी एप्लीकेशंस आपने जो यूज़ की हैं उनको आप मिनिमाइज मोड पे रहने देते हैं तो वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में स्क्रीन ऑफ होने के बाद भी इस्तेमाल में आती रहती हैं, आपके रैम में रहती हैं और साथ ही साथ आपके बैटरी को भी कंज्यूम करती रहती हैं। तो रिकमेंड करूंगा आप उनको भी बंद कर दें ताकि आपके बैटरी यहाँ पर भी थोड़ी सी बच जाए। अब चलते हैं हमारी पांचवी टिप की तरफ। तो पांचवी टिप में यहाँ पर आपकी एक पसंदीदा चीज़ मेरे ख्याल से हो सकती है, कुछ लोगों को पसंद होता है, कुछ को नहीं भी। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ आपको मोमेंट्स वाले वॉलपेपर या फिर आप कह सकते हैं लाइव वॉलपेपर। तो लाइव वॉलपेपर्स की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। लाइव वॉलपेपर्स जो होते हैं ये आपके कुछ तो ऐसे होते हैं जो आपके दिन के अनुसार चेंज होते हैं, सुबह में अलग, दोपहर में अलग, शाम में अलग। तो यहाँ पर ये आपका डिटेक्ट करते रहते हैं सारी चीज़ों को। इसके अलावा जो मोशन होता है वॉलपेपर्स का, यहाँ पर मोशन भी काफ़ी ज़्यादा आपके फ़ोन का जो बैटरी होती है उसको कंज्यूम करता है अपने आप को चेंज करने में। और जब आप स्क्रीन को ऑन रखते हैं तो यहाँ पर आपकी अच्छी खासी जो Battery Life होती है उसको ये ड्रेन करता रहता है और इसके चलते आपका बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। तो रिकमेंड करूंगा आप लाइव वॉलपेपर यूज़ ना करें। इसके अलावा आप कोई सिंपल सा वॉलपेपर यूज़ करें। और अगर ब्लैक कलर में आप वॉलपेपर यूज़ करते हैं तो उसका आपको और भी थोड़ा सा बेनिफिट यहाँ पर ये मिलने वाला है कि ब्लैक कलर में आपकी स्क्रीन अगर एमोलेड है तो यहाँ पर आपकी जो ब्लैक वाला एरिया होगा वो स्क्रीन आपकी ऑफ रहती है और बाकी जहां पर कोई और अदर कलर्स होगा वहां की स्क्रीन का हिस्सा आपका ऑन रहता है। तो ऐसे में आपकी बैटरी सेव हो जाएगी। अगर आप कोई नॉर्मल टीएफटी या फिर आईपीएस डिस्प्ले वाला फोन भी यूज करते हैं तो यहाँ पर ब्लैक कलर फिर भी आपकी बैटरी को थोड़ा सा बचा लेगा। इस कंडीशन में आपकी बैटरी इतनी ज्यादा ड्रेन नहीं होगी जितनी कि एक लाइव वॉलपेपर करता है। तो अब बात कर लेते हैं हमारी टिप नंबर छह के बारे में। टिप नंबर छह में सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा ऑटो ऐप अपडेट के बारे में। ये फीचर अगर आपके फोन के अंदर इनेबल है तो आप इसको ऑफ कर सकते हैं। अब देखिए अलग अलग तरीके से ये फीचर हर फोन के अंदर होता है। यहाँ पर रियलमी का अपना स्टोर हो सकता है, शाओमी का अपना हो सकता है, जैसे सैमसंग की बात करें तो उसका अपना हो सकता है। लेकिन सबसे मेन जो यहाँ पर आता है वो है हमारा प्ले स्टोर। अब प्ले स्टोर पे आप जो भी एप्लीकेशंस आपकी होती हैं वो अगर आपने लगाई हुई है ऑटो अपडेट पे, तो ऐसे में बैकग्राउंड में आपको पता भी नहीं होता कब आपकी एप्लीकेशंस आपके फ़ोन में अपडेट हो रही होती हैं। तो जब आपकी एप्लीकेशंस फ़ोन के अंदर अपडेट हो रही होती हैं, डाउनलोड हो रही होती हैं, इंस्टॉल हो रही होती हैं, तो ये सारा जो प्रोसेस होता है ये भी आपके फ़ोन की बैटरी को कंज्यूम करता है। इससे भी आपके फ़ोन की बैटरी कहीं ना कहीं बैटरी परफॉर्मेंस खराब होती है। तो आप इसको भी ऑफ कर सकते हैं इस फीचर को। जो भी आप एप्लीकेशन यूज़ करते हो, फॉर एग्जांपल प्ले स्टोर है, इसके अलावा आप कोई भी थर्ड पार्टी प्ले स्टोर अगर यहाँ पर यूज़ करते हैं या फिर कोई ऐप स्टोर वगैरह यूज़ करते हैं, तो वहाँ जाकर आप सिंपली अपने ऐप ऑटो अपडेट के फीचर को बंद कर सकते हैं। इससे आपकी Battery Life काफ़ी improve हो जाएगी।
और अब बात कर लेते हैं हमारे टिप नंबर सेवन की। तो टिप नंबर सेवन आता है ब्राइटनेस के रिलेटेड। तो यहाँ पर आपने देखा होगा जब आप अपने फ़ोन को हाई ब्राइटनेस पे या फुल ब्राइटनेस पे यूज़ करेंगे तो वहाँ पर आपकी स्क्रीन एकदम चमक जाती है और काफ़ी ज़्यादा लाइट आपकी स्क्रीन से निकलने लगती है। तो ऐसे में आपकी बैटरी पर भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है जब आप अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस के साथ में। और इसके लिए एक रीज़न ये भी हो सकता है आप खुले में या फिर कहीं सनलाइट वगैरह के हिस्से में अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपने इनेबल किया होता है ऑटो ब्राइटनेस, जहाँ पर आपकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो रिकमेंड यार ये करूँगा आप अपने फ़ोन को हो सके तो मैनुअली कंट्रोल करें। अगर आपको ऑटो ब्राइटनेस अच्छा लगता है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप अपने फ़ोन को अगर हाफ ब्राइटनेस या फिर उससे कम में यूज़ करेंगे तो यहाँ पर ब्राइटनेस के चलते आपकी जो भी बैटरी ड्रेन होती थी वो सारी सेव हो जाएगी और आपको अच्छा बैटरी बैकअप मिलने की उम्मीद है। तो गाइज यही थे मेरे आज के सात टिप्स जिनकी मदद से आप अपने फ़ोन की बैटरी को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। अगर आप सात के सात टिप्स को यहाँ पर फॉलो करेंगे तो आपकी Battery Life में एक अच्छा इंप्रूवमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। आप काफ़ी अच्छे से अपनी Battery Life का इस्तेमाल कर पाएंगे और भी अपने किसी यूजफुल काम के लिए। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कीजिए। आपको कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर से पूछ सकते हैं। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में, ताकि वो लोग भी अपने फोन की बैटरी को यहाँ पर सेव कर सकें। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। मैं आपसे मिलता हूं आने वाले वीडियोज में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.